Hello students, साफ सभी का स्वागत है तो बच्चों आज के इस वीडियो में हम Class 10 Maths के Important Questions को समझेंगे जो कि आपके ExamNations में से और है कि Questions यही से आने वाला है इससे Out Questions आपका बिल्कुल भी नहीं जाएगा तो जो Questions आफी में आप लोग करवाने जारा हूँ तो इसके में आपको अलग-अलग सेट्स करवाऊंगा क्योंकि देखो जो हमारी CBC की Main Board ExamNations होती है तो उसमें Different-Different Sets होते है तो इस वाज़े से हम अलग-अलग सेट्स को इसी तरह से आगे देखते रहेंगे और यह आपका Pre-Board ExamNations में भी काम आ जाएगा जो कि आपके ExamNations में आएगे बाकी Chapter अगर आपने पूरा अच्छे से समझा हुआ है तो आप इसके Solutions को खुत भी कर सकते हो लेकिन मैं फिर भी कोसिस करूँगा कि जितनी जल्दी-जल्दी हो से कि आपको मैं Answers को समझा सकूँ क्योंकि अगर मैं Answers को Detail में समझाते गया तो फिर वीडियो काफी लंबा हो जाएगा तो मैं चाहता हूँ कि कम समय में आपको मैं सारी चीज अच्छे से प्रोवाइड करूँ ताकि आपका आपका आपी समय बजच जाए चलो यहां फरस्ट कोशन दिया गया है कि इफ रं जीben आ फिका टॉल्नोय्याद यहां に procedures बैया है और यहां पर यह जो बॉला गया है तो ईस स्वाल पर क्या अपर एकस है दो इहां पर हां पर आकस्य जगह टूपूट कर दे रहे हैं तो यहां पर हमने YK र यहां पर भी हमने एक जगह परन सबस् Juice ऐसे कर रहे के टो ओड़ कर लेना सौल कर लेना माइनस 6 55 तो इस तरह से यहां पर ईसके लिए और आता ही होगा अब यहां पर 커़ वह उनिकालने के लिए बोला गया है इसको आप दो तरिके से बना सकते हो या तो आपıs को salt करके बना सकते हो यहां पर according बनाया हुआ है वह option लेके बनाया हुआ है जैसे यह जो इसके बाद हम एक एक करके options को लेके देख रहे हैं जैसे अगर आप लोगे तो इस equation में अगर पूट कर दिए तो जीरो आ गया तो यह answer आपका हो सकता है ठीक है तो यहां पर यहां पर हमने यह बाद करके देखेंगे तो यहां पर यहां पर यहां फृट खरने बाद जीरो आ गया गया तो एक जीरो हमने पता चल गया कि माइनस एम है ठीक है अब हम M plus 3 put करके देखेंगे तो M plus 3 को भी देखो यहां पर put किया गया तो M plus 3 put करने के बाद भी 0 आ गया तो simply X के जगा पर इन options को रख के देख सकते हो जैसे हमने इसको रख के देखा तो 0 आ गया तो आपका जो answer होगा हो यह हो जाएगा ओके एक तो यह तरीका है अगर आपको यह अच्छे से नहीं पता चला होगा तो बस आपके इसका जीरोज निकाल लेना आपका एंसर साल जाएगा ठीक है आपका जो भी method आपको आता होगा फैक्ट्राइशन method है quadratic method है quadratic polynomial जो हमने अलड़ी quadratic question में पढ़ा होगा है वहां से भी quadratic formula method से भी आप इसको बना सकते हो तो अलग-अलग method से आप मना सकते हो चलो यहां पर आप next question दिया गया है तो यहां पर दो equation दिये गए हैं पहला equation है यह दूसरा equation और बोला गया है कि यह इसमें से कौन से solution होगा या फिर x का value है यह होगा यानि कि हमें यहां पहले x और y का value find करना है तो x और y का value find करते हैं चलिए तो पहला वाला equation जो था इसको हम यहां पे लिख लिए हैं अब 81 का आप factor करोगे तो 3 का power 4 हो जाएगा ठीक है इस तरह से आप जब factor करते जाओगे तो factor करने के बाद यहा आप जो second equation था 81 का power x minus y equal to 3 तो यह वाला equation हमने यहां पे लिया हुआ है अब 81 का वही है फिर से factor की है तो 3 का power 4 आया फिर से यहां पे 3 और 3 cancel हो गया तो 4 x minus y का value 1 हो जाएगा तो इस तरह से यहां पर भी हमने एक equation निकाल लिया अब क्या करना यह वाला equation निकाले और यह वाल निकल जाएगा ठीक है और बच्चों को अगर कहीं पर भी ज्यादा दिक्कत हुआ कोई question है ज्याद अच्छे समझ में नहीं आया तो अगर जातर बच्चों का किसी एक particular question पे comment आया तो मैं उस question को अच्छे से किसी वीडियो में जरूर समझाऊंगा ठीक है तो comment करते रहना जो समझ में नहीं आएगा ओके चलो आप यहां पर बोला गया है जो के यहां पर आप लोगों को इसमें दिखाए दे रहा है इसके का value find करना है और बोल दिया गया है कि यह no solution है ओके तो चलो यहां पर हम लोग सबसे पहले a1 b1 c1 और a2 b2 c2 निकालते हैं तो यहां पर हमने a1 का value x coefficient 1 है और a2 का value x coefficient 2 है बर्ट यहां पर a1 लिख दिया था तो यहां आप सुधार लेना इसी तरह से b1 by b2 निकाल लिया गया c1 by c2 निकाल लिया गया सबसे पहले आप लोगों को सब्सक्राइब करना a1 by a2 b1 by b2 और c1 by c2 यह निकाल लेना इसके बाद देख लेना कि यहां पे जो value निकले हैं जैसे 1 by a2 का value 1 by 2 निकला b1 by b2 का value 1 by k निकला और c1 by c2 का value 4y k निकला तो no solution बोला गया था question में तो no solution के लिए क्या होता है तो a1 by a2 by a1 by a2 equal to b1 by b2 not equal to c1 by c2 होता है यह होता है तो a1 by a2 के जगा पर हमने यहां पर 1 by 2 पूट कर दिया ब1 by b2 के जगा पर इसका value जो था वो पूट कर दिये और c1 by c2 के जगा पर यह value पूट कर दिये इसको बस सॉल्व करना है पहले अगर हम इन दोनों को लेंगे तो k का value 2 निकल जाएगा फिर इन दोनों को लेंगे तो k का value 3 by 4 निकल जाएगा ठीक है चलो यह हो गया आप यहां पर एक बहुत अच्छा सो कोशन दिया गया है बोला गया है कि यह जो एक equation दिया गया है यह repeated roots है repeated roots कहने का मतलब है equal root याद रखना कहीं कहीं ना confuse करने के ल तो बोला गया है कि यह repeated roots है तो सबसे पहले क्या करो कि इसका आरवा पर roots निकल के देख लो क्या यह equal roots निकल रहा है कि नहीं है तो कैसे पता चलेगा तो डी का value अगर 0 आ गया तो equal root होगा अगर दरवाइज नहीं होगा तो यहां पर देखको हमने d निकाला हुआ है जिसका 0 से बड़ा होता है तो यह repeated roots थोड़ी होता है यह तो आपका feel real and unequal हो जाता है ठीक है न मतलब unequal roots होता है equal roots नहीं होता है तो यह assertion जो reason assertion सही है बट इसका जो reason दिया हुआ है वह गलत है तो इसका right answer क्या होगा यहां पर देख लो कि assertion is true but reason is false option c वाला जाएगा ओके देखो यहां पर दिया ना options is correct option चलो next question पर आता है अब इस question में दिया गया है कि यहां पर यह जो एक quality equation दिया गया है तो इसका एक root जो है और वह दूसरे जैसे आपको पता है कि quality question में दो root होता है तो एक जो root है दूसरा जो root होगा इसका reciprocal है तो इसका reciprocal क्या हो जाएगा या जो answer जाएगा वह क्या निकल जाएगा a is equal to c इसका right answer यह हो जाएगा बिल्कुल सीदर से यहां पर बनाया हुआ है चलो यहां पर आप इस question को देखते हैं तो इस question में दिया गया है कि the first term of ap is p पहला term दे दिया गया है तो यहां पर हमने लिख लिए common difference यहां पर दिया गया है q तो हमें find करने बोला गया है 10th term बहुत से असान है हम लोग a 10 का formula लिख सकते हैं a is equal to sorry a n is equal to 10 है तो a 10 is equal to a plus n minus 1 into d n के जब पर 10 है तो 10 minus 1 into d बाकि a और d का तो value यहां पर भी हम देख चुके हैं दोनों का value यहां पर बस put कर देना put करके जो आएगा answer निकाल देना solve करके ओके अब यहां पर दिया गया है एक equation यानि 18 minus a 14 का value दिया गया 32 तो इसमें जो हमें है वो common difference निकालना है यह दिका value find करना है तो a 18 a 18 कहने का क्या मतलब हो गया जेखो अगर a 18 बोला जा रहा है तो इसको याद रखो a plus 17 d लिखना मतलब एक कम करके लिखना है d के साथ ओके जैसे अगर बोला जागा a 17 तो a plus 16 d ओके इस तरह से तो यहां पर a 18 लिखा हुआ है तो a 18 के जागा अब देखो a plus 17 d हो गया फिर माइनस है यहां पर हमने माइनस का साइन दे दिया और a 14 a 14 मतलब a plus 13 d यहां पर क्या था कि माइनस भी था ना तो ब्रेकेट के अंदर रहता जैसे यहां माइनस है और यहां पर आया a plus 13 d तो यह माइनस देखो फिर अगर नहीं समझ माया होगा तो अच्छे से माय आपको लोग समझाओंगा जाद अगर किसी पर्टिक्लर कोशन में पर कमेंट आएंगे मैं से और आपको आगे वीडियो में जलूर समझाओंगा अब आगे कोशन नमबर 9 यहां पर दिया गया है कि दो पोल है जिसमें से एक पोल का जो height है वो 6 meter है और दूसरे पोल का जो height है वो 11 meter है तो यहां पर सबसे पहले 2 पोल हमने बना लिया यह पहला पोल था जिसका height 6 meter था और यह दूसरा पोल है बड़ा वला जिसका height 11 meter है अब आगे यहां पर कोशन बोला जारा है कि if the distance between their foot is 12 meter अब इन दोनों पोल का जो फूट था इन दोनों पोल का जो फूट था इन फूट का जो डिस्टेंस है वो 12 meter है तो question में यहाँ पे बोला जा रहा है कि then distance between their top is तो इसके top का distance क्या होगा यानि यहाँ से यहाँ तक का distance क्या होगा तो देखो simple है figure हमने already बना रखा है यान से यहाँ तक का value AC का value अगर 12 है तो ये और ये side बरावर होता है क्योंकि ये rectangle हो गया तो ये अगर 12 है तो ये भी 12 हो जाएगा BE का value और यहाँ से यहाँ तक अगर 6 है तो यहां से यहाँ तक का value 6 हो जाएगा तो यहां से यहां तक का value हमने 6 लिख लिया अब पूरा जो यह pole था इसकी value कितनी थी 11 तो 11 में अगर हम इस 6 को घटा देंगे तो 5 meter निकल जाएगा तो यहां से यहां तक का value हमने 5 meter निकाल लिया हमें निकालना था यहां से यहां तक का value तो पाइथागोरस थियोरम से हम निकाल सकते हैं, यहाँ पे 90 डिगरी बन रहा है, तो BD is equal to directly लिखेंगे, कि BE square plus DE square, इस तरह से हम दो diet कर सकते हैं, BE square plus DE square, इसका solution भी आप यहाँ पे देख सकते हो, अब चाओ तो इस तरह से solution पुरा करके भी निकाल सकते हो, तो इसका square तो 144 होगा, plus 5 का square करेंगे, 25 होगा, दोनों को जोड़ेगे, 169 आ जाएगा, देखवा गिया है, और 169 13 का square root होता है, 13 answer हो गया, ठीक है, चलो next question को समस्ते हैं आप, अब यहाँ पे दो quad दिये गया है, AB और CD, यहाँ पे आप figure देख लो, इसमें AB और CD, दो quad है, अब कहा जा है, B का value दिया है, और C का value दिया है, तो जो length DE है, इसका value हमें find करने के लिए बोला गिया है, length DE का value हमें find करने के लिए बोला गिया है, तो देखो इसके लिए एक rule याद रखना, इसके लिए rule क्या है, तो AE को अगर हम EV से multiply किये गिए, यानि कि यहाँ से यहाँ तक अगर हम के multiply के equal हो जाता है अब यहाँ पे जो जो values दिये गए थे इन values को put कर लेना है जैसे a e का b का और c का a e b c इन तीनों का value put करेंगे a e फिर इसके बाद b और c इन तीनों का value आपने आप पूट कर लिया इन दोनों को multiply करके फिर 1.6 से काड़ देंगे बलब simply solve कर लेना e d का value आपका निकल जाएगा ठीक है 4.8 अब चलो यहाँ पे एक trigonometry का question दिया भाए काफी अच्छा question है इसको समझते हैं तो यहाँ पे cos 9 alpha का value दिया गया है sin alpha ओके तो हमें यहाँ पे गया है कि 10 5 alpha का value क्या होगा तो सबसे पहले जो गीवेन यहाँ पे दिया गया था ना इसको हमने यहाँ पे लिख लिया है कि cos 9 alpha is equal to sin alpha अब देखो आपने complementary angle का एक formula पढ़ा होगा कि sin 90 degree minus theta बराबर होता है cos theta ओके तो इसके जगह पे हमने sin 90 degree minus theta याँ theta की जहाँ पे 9 alpha है तो 9 alpha लिख लिए अब देखो बहुत सारे बच्चे ऐसा बोल भी सकते हैं कि सर यह हमारे saliva से हटाए गया बट नहीं आपको trigonometry पूरा का पूरा करना है ठीक है उसमें आप expect मर्द करना कि आपका कुछ भी चीज़ छूटा हुआ होगा exam license में questions आने का हाई chances और खास करके pre-board exam license में pre-board में तो बिल्कुल समझ लो कि यह question आपका exam license में आई रहा है main board examination में भी आ सकता है ठीक है तो trigonometry से आपका सोचो चलो ऐसा सोचो ना कि कुछ भी deleted नहीं है ओके चलो अब इस question को आगे हम यहाँ पर देख लेते हैं तो यहां तक समझ में आ गया होगा कि sign 90 degree minus theta बराबर cos theta होता है theta जहाँ पर यहाँ पर 9 alpha हो लिए हुआ है अब यह sign sign cancel हो गया अब यहां से हम solve करके हम alpha का value find कर लेंगे alpha का value आ गया 9 अब जो हमें find करने के लिए बोला गया था 10 5 alpha तो alpha के जगहाँ पर बस alpha का value निकाल चुके है 5 9 जा 45 हो यानि 10 45 तो 10 45 का value कितना होता है 1 तो आपका answer निकल गया 10 5 alpha का अब चलिए आगे question number 12 को सीखते हैं बनाने के लिए so question number 12 में यहां पे दिया गया है कि the ratio of the length of a rud and its shadow is 1 is to root 3 then the angle of elevation of the sun is यानि कि देखो question में क्या दिया गया है कि suppose करो कि यह एक rud है तो इस rud का length और इस rud का न एक shadow भी बन रहा है तो इसका जो shadow बन रहा है आपने यहां पे माल लिया कि यह जो shadow बन रहा है वो bc है और जो rud का length है वो ab है तो इन दोनों का जो length है rud का length और इसके shadow का length उन दोनों का जो ratio है वो दिया गया है यहां पर 1 is to root 3 तो question में हमें angle of elevation निकालने के लिए बोला गया है sun का तो suppose करो इधर sun है तो sun का जो angle of elevation बनेगा वो कुछ इस तरह से नीचे से उपर की और बनेगा यानि कि यह जो theta है इसका value हमें find करना है तो देखो यहां पर किसका value दिया हुआ है एक यहां पर ab का value दिया हुआ है और एक bc का value दिया हुआ है इसका जो ratio दिया हुआ था ना 1 is to 3 तो इसको हमने क्या किया है कि h और root 3 h हमने मान लिया है लेट दा length of the rud b h यहां पर हमने लिखा भी है और उसके shadow का जो length है वो root अंडर 3 h है तो वही चीज़ हमने यहां पर माना हुआ है तो यह h हो गया और यह bc का value root 3 h हो गया तो ten theta आमने यहां पर लिया हुआ है क्योंकि यह P का value यहां पर दिया हुआ है और यह होता है base यहीं perpendicular और base का value दिया हुआ है तो P by B का value दिया हुआ है तो P by B किसका formula होता है? 10 theta का तो इस वज़े से हमने 10 theta is equal to P के जगा पे h का value put कर दिये हैं और B के जगा पे root 3 h का value put कर दिये हैं अब यहां से यह h h cancel हो गया यह हो गया 1 by root 3 और 1 by root 3 का जो value होता है वो 10 10 30 degree बरावर 1 by root 3 होता है तो यह 10 10 cancel हो गया theta का value 30 degree आ गया तो यहां पे यह solution किया हुआ इस तरह से अब चलिए आगे question number 13 को सीखते हैं बनाने के लिए question number 13 में यहां पे दिया गया है कि एक circular grass lawn है जिसका radius दिया गया है 35 meter और इसमें दिया गया है कि जैसे सब पूछ करो कि यह circular एक lawn हो गया grass lawn यहां पे पुरा grass है तो बोला जा रहा है कि यह जो path है इसका area क्या होगा इस path का area क्या होगा यहां में निकालना है तो देखो सबसे पहले क्या करना है जो छोटा वाला circle था इसका radius तो 35 meter दिया हुआ था लेकिन जो बड़ा वाला circle है इसका radius तो पता नहीं है यह 35 था बट इसकी जो चड़ाई थी यहां से यहां तक वो 7 meter थी तो सबसे पहले बड़ा वाला circle का हम यहां से यहां तक radius निकालेंगे तो वही चीज़ हमने यहां पर क्या हुआ है जो बड़ा वाला circle था उसका radius निकाला हुआ है 42 meter बाकि आप लोगो जो area of path निकालना था तो इसका formula क्या हो जाएगा pi r square होता है तो इसमें 2 r है capital r square minus small r square ठीक है इसका path निकालेंगे तो path हमको निकालना था जो रास्ता निकालना था यहां से यहां तक का area का निकालना था तो इस वज़े से हम क्या करेंगे बडा वाला circle में से छोटा वाला circle का area को घटा देंगे तो answer निकाल जाएगा इसका formula होता है pi bracket में ले लेना capital r square minus small r square बस हो गया r का value पूट कर देना आपका answer आजाएगा ठीक है आएगे जो cube का एक face है उसका perimeter यहाँ पे दिया किया है जैसे cube होता है न इस तरह से तो इस cube का suppose करो कि जो एक face है suppose करो यह वाला जो face है इसका जो perimeter है वो दिया गया है 20 cm तो surface area उसका क्या होगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो side होगा उस side का value find करेंगे यानि a's का value find करेंगे तो a का value हम यहाँ पे find कर रहे है जो side का value find कर रहे है तो जो perimeter दिया गया था 20 cm इसको हम 4 से काट लेंगे क्योंकि 4 side होता है इस तरह करके किसी 1 face को अगर हम लेते हैं तो किसी 1 face में total कितने side होंगे 4 side होंगे तिससे बज़र से formula क्या हो जाएगा 4 is equal to 20 4 is equal to 20 तो a का value 20 by 4 काटेंगे तो 5 निकलेगा तो यह चीज़ यहाँ पे क्या हुआ है सबसे पहले a का value find कर लिया गया बागी surface area निकालना है surface area का formula 6 a square होता है a का value था हम निकाल चुके है output कर देंगे answer निकल जाएगा ठीक है चलो अब यहाँ पे question दिया गया है तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमें जो upper limit है वो find करने के लिए बोला गया है median class का median class का हमें upper value find करने के लिए बोला गया है median class का upper value find करने के लिए सबसे पहले हमें cumulative frequency निकालना पड़ता है तो यहाँ पे जो दिये गए थे data इसको हमने इस तरह से लिख लिया है ठीक एस cumulative frequency कैसे निकालता है तो यह 15 जैसे का वैसे हो गया अब हम इन दोनों को जोड़ेंगे 28 होगा ठीक है अब या तो आप इन दोनों को जोड़ सकते हो या फिर आप इन दोनों को जोड़ सकते हो ओके तो इन दोनों को जोड़ दिये 28 हो गया फिर या तो आप इन दोनों को जोड़ सकते हो या फिर इन दोनों को जोड़ सकते हो तो 38 हो जाएगा ज्यादा चारेगा कि आप ऐसे ऐसे करके जोड़ो, यह आपके लिए ज्यादा बैटर होगा, आपको इसमें ज्यादा जोड़ना नहीं पड़ेगा, ठीक है, इस तरह से last में कितना आया, 63, तो हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था median class, किसका निकालना था median class, स्वरी, हम हमें median class निकालना पड़ेगा, कौन सा median class होगा, तो median class निकालनी के लिए, सबसे पहले हमें n by 2 निकालना पड़ता है, ठीक है, तो हमने यहाँ पे जो n का value निकाला था 63, इसका half कर देंगे, तो n by 2 निकल जाएगा, लगबग आएगा 31.5, अब यहाँ से देखो 31.5 किसके ब median class आएगा, अब बाकी रव गया, कि इसका upper limit क्या होगा, तो upper limit, यह होता है lower limit, यह होता है lower limit, याद रखना, इसको बोलते हैं upper limit, इसको बोलते है lower limit, तो upper limit 165 है, सो आपका यह right answer हो जाएगा 165, ठीक है, समझ में आ गया होगा, अब चलिए आगे हम question number 16 को सीखते हैं बनानी के लिए, सो यहाँ पे 16 number में दिया गया है, कि एक card is run from a deck of 52 cards, यानि कि आपको पता ही होगा कि तास की गड़ी में total 52 cards होते हैं, तो इस 52 cards में से किसी card को निकाल दिया जाता है, ठीक है, किसी cards को निकाला जाता है, तो यहाँ पे बोला गया है, कि जिस card को निकाला जा रहा है वो ace, यानि कि 1 का heart नहीं है, ठीक है न, तो सबसे पहले आपको तो यह पता होना चाहिए, कि 1 का heart कि सितास के गड़ी में total कितना होगा, तो a total 4 गो होता है, जिसमें से जो heart का a होगा, वो केवल 1 ही होगा, ठीक है, तो सबसे पहलें क्या करेंगे, 52 में से 1 को घटा देंगे, तो 51 हो जाएगा, तो answer कितना निकल जागा, 51 by 52, ओके तो यहाँ पे probability नहीं निकालने के लिए बोला गया, यहाँ पे बोला गया है, अगर probability निकालने के लिए बोलता, तो 51 by 52 होता, बट यहाँ probability नहीं निकालने बोला है, यहाँ पे बोला गया है, तो यहाँ पे 51 ही diet आपक निकल जाएगा ठीक है चलिए आगे देखते हैं question number 17 को तो यहाँ 17 number में यहाँ पे दिया गया है the coordinates of the point which is reflection of point minus 35 in x-axis आभी देखो यहाँ पे figure देखो गयाँ आपको समझ में आ जाएगा आपको यहाँ पे निकालने के लिए क्या बुला गया है यहाँ पे आया तो इसका reflection इधर किधर होगा तो बस यही हमें निकालना है तो यह minus 3 है और minus 5 होगा बस यही है यही answer आपका हो जाएगा चलो यहाँ पे next question को देखते हैं दिया गया है कि c is the midpoint of p q जिसमें p का और c का यहाँ पे coordinate दे दिया गया है और q का भी यहाँ पे coordinate दिया गया है ठीक है तो x और y जो है उसका value find करना है तो यह coordinate geometry का कोश्ण है simply हम made point वाला जो formula है वो use करेंगे coordinate geometry का आपका असानी से इस तरह से निकल जाएगा ठीक है बना के देखना नहीं समझ मायागा तो comment करना आगे मैं आप लोगों समझा दूँगा दूसरे वीडियो में ठीक है जातर बच्चों comments आए तो आप यहाँ पए दिया गया एक गहां सेंट्र्याइड हूप ठोण्छे वृटिस यहां पर दिया गिया है तो सेंट्राइड का यहां पर אם फॉर्मुला एक स येक्ञ़िक्टिव में लास दिया गया है जो की assertation region का question है कि the SCF of two number is 5 and their product is 150 then their LCM is 30 question में यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो SCF होगा किसी दो number का 5 है उसका product 150 है तो उसका LCM 30 होगा ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है तो यहाँ पे suppose को रिश्टरसमने बनाया हुआ है जैसे आपको यह formula पता ही होगा कि LCM किसी भी दो number का निकालो और SCF निकालो दोनों को multiply करते है तो product of two number आता है ठीक है तो इस तरह से हमने यहाँ पे क्या किया है कि LCM निकाल लिया है तो LCM कितना निकला 30 निकल लिया तो यहाँ पे एक बार देख लो लोग जो LCM निकाला गया है क्या यह 30 है तो बिल्गुल 30 है तो जो मेरा assertation हो रहा है वो सही हो रहा है ठीक है? assertation जो हम लोगा सही है अब reason में यहाँ पे दिया गया था कि for any two positive integers A and B SCF पलस दे दिया है देखो यहाँ पलस दे दिया है हमने formula में क्या देखा कि SCF multiply LCM होता है बट यहाँ पे पलस दिया हुआ है तो region तो गलत दिया हुआ है तो फिर से वही चीज है कि assertation सही है बट reason false है तो option CM लोगा right answer हो जाएगा